शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें मैंने सब कुछ बहुत ही परफिक्टली प्लान किया है देख लेना कल सुबे हमारा नया उफिस बहुत ही ग्राइन तरीकी से स्टार्ट होगा अरे समहल के इसमें बहुत ही किमती समान है अगर कुछ भी तूटा तो तुम्हारे पेमेन में से पैसे काट लूगी आप बिल्कुल टेंशन मत लिए तो कुछ समहल लो किया पादा चला तुम्हार इसे किसे ने गूली मारी जरा पल्टो बोड़ी को गूली आरपार हो गई है आप सर किसी ने देखा गूली चलाने वाले को नहीं सर अच्छा गूली की आवाज नहीं सर किसी ने आवाज भी नहीं सुने गूली चलाने वाले को नहीं देखा गूली चलने की आवाज नहीं आई मतलब मारने वाला पूरी तैयारी के साथ आया था साइलेंसर लगा के मारा है सरादनी उपर से गिरा है यहाँ पर वहाँ उपर से? हाँ सर किसी ने देखा उपर से गिरते हुए हाँ सर, इन लोगों ने क्या देखा आप लोगों ने यहाँ पर? सर मैं यहां खड़े होकर अपने असिस्टिंट से बात कर रही थी और अचानक से ये लाश उपर से मूखे बल यहां गिरी कोली चलने की आवास सुनिया आप लोग आने जी नहीं सर चेखने चल लाने की जी बिलकुल भी नहीं को नहीं आद्म आप लोग जानते हैं नहीं सर यह यहां काम नहीं करता क्या है I don't think so नहीं सर तुम से करता है करता हूं यहां को नहीं आद्मी कब आया है आप बता नहीं साब पता नहीं, क्या कर रहे थे हैं आपे, इसके एंट्री नहीं लिखे क्या साब रजिस्टर में एंट्री तो की होगी साब, लेकिन चेहरा इतना पिचाग्या है साब, पैचानना मुश्किल है साब अच्छा किसी को भागते वे देखा यहां से, नहीं साब कोई आईडी बगर है? सर आईडी बगरह तो नहीं है, पैंट के अंदर वाली जेब में यह ड्रक्स का पैकट है ड्रक्स का पैकट? सर यह देखे यह तो रसी का निशान लेकिन सर यह आदमी उपर रसी के साथ क्या कर रहा होगा? सर एक और लश वीजय जी? सर आप जानते हैं इन्हें? हाँ, यह एक रेटार्ट पॉलिस ओफिसर है पिछले साल ही रेटायर हुए थे रेटार्ट पॉलिस ओफिसर? सर यहां क्या करने आये होगी? सीने पे गोली मारी है सर इनको भी गोली आरपार हो गई है पहली लाश की तरह माइ गॉड इनको भी गोली मारी और नीचे जो लाश पड़ी है उसे भी सर कहीं दोनों का आपस में कोई संबंद तो नहीं? संबंद है पूर्वी, संबंद है यह देखो इनके हाथ देख रहे हो? इनके हाथ पे भी वैसा ही रसी का निशान है जैसा नीचे वाली लाश पर सर लाश फोरेंसिक बिजवादी माइ कॉड क्या हो सर इस अब क्या हो रहा है तीन तीन लाश है सर इसे भी गोली मारी है सर एक जिपून नहीं मतलब सर गोली अभी भी अंदर है सर बाकी दोको गोली आरपार हो गई है इन्हें नहीं क्या जग्कर है सर सर इसके हाथ पे भी रस्थी के निशान एक बात नोट की तुम लोगन तीनो के हाथ में रस्थी के निशान है तीनो को गोली लगी है लेकिन तीनो को गोली अलग-अलग जगह पे लगी है जो आत्मी नीचे पड़ा है उसको गोली सीने के निचले भाग पे लगी है विजय जी को सीने के बीच में और इस आदमी को गले में तीन गोलियां तीन अलग-अलग जगह पे सर उसकता है खुनी तीन अलग-अलग लोग हों वो सकता है मगर कितनी अजीब बात है तीन-तीन खुन हुए हैं यहाँ पे कौन है? इनका ओफिस नीचे ही है नीचे ही ओफिस? जी निकिन, इसका साथ जाओ और ओफिस में से किसी को ले कियाओ यहाँ पे सर, आइए सर, एक रिटायर पुलीस ओफिसर, दूसरा बिजनसमैन और तीसरे की जेब से हमें ड्रग्स मिले यह तीनो टेरिस पे क्या कर रहे थे? सर, शायद यह विकरम ड्रग्स लेता हो और दूसरे आगमी से खरीदता हो जो शायद एक ड्रग डीलर हो हम अगर एक रेटायर पुलीस ओफिसर, विजे जी यह यहाँ पे क्या कर रहे थे? सर सर, यह सुनील जी विकरम जी के मैनेजर किसने मार आएन है? सर, सर मुझे खुब भी जटका लगा सब मुझे सेक्रोटी वाले ने बताया आज यह आफिस आया थे? जी सर, इनफरक्ट विकरम सर मेरे साथ ही मीटिंग मे थे जब यह आपके साथ मीटिंग मे थे तो वो यहां कैसे पहुंचे? जी वो तकरिबन एक बज़े सिगरेट पहने के लिए उपर आय थे यह सिगरेट पीने हमेशे यहीं पहाते थे? जी अच्छा जब यह निकले थे तो इनके साथ में कोई और आदमी था? या अकेले थे? जी नहीं कोई नहीं था कोई भी नहीं था? नहीं सर वो सकता है विक्रम जी नहीं दोनों को बलाया ओपर टेरीस पे आम अगर एक बिजनेसमेन को क्या काम आपड़ा? एक जग वाले से और एक पुलिस वाले से अर वजब इंड़ एक रहता है जले आप आप आपर म महाले से आपर आपर टॉन आपर वाले से आपर एक आपरे को आपर एकपरा फ्रस्ट प्रास, प्रजस प्रवम लुल झाल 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 मुझे नहीं यहाना है मैरे क्या बच्पना है फ्रेड़ी चलो अंदर मैरे नहीं आउगा मुझे नहीं यहाना है मैरे नाराज होने ज़र क्या फायदा है बात कर ले दें डाक्र साब क्या हुआ आज फ्रेड़ी सर के मिजाज को खराब है अब क्या बताऊं तारिका जी ये डॉक्टर साब इनकी बज़े से हो रहा है साब क्या डॉक्टर साब क्या कह दिया आपने फ्रेड़ी को अंदर आने के लिए तयार नहीं है कामाल करते हो यार मैंने क्या कह दिया भाई ए फेड़ी यहां इतर इतर रख काम काम क्यों भई क्या बात है मैंने क्या कह तुमसे परसु तो आपने कहा था न फोरेंसिक लैब में आना है तो दिमा का ताला खुल के आना है वरना आना ही नहीं है या तो ठीक ही का, अरे तुम लैब में आते हैं इतने ठेड़े मेरे सवाल करने लगते हो, तो कहना तो पड़े ही गा, इसमें नाराज क्यों होते हो यार? अरे जाने दीजे, डॉक्सार, कभी-कभी ऐसे केस आ जाते हैं कि दिमाग में टेड़े मेरे सवाल उठने लेगे, अब इस केस में लीजे, तीन-तीन लोगों को गोली लगी है, लेकिन अभी तक यह पता नहीं चलना है कि गोली चली कहां से है, हावा में से, हावा में से, हाव और इन तीनों की मौत एक ही गोली से हुई है, क्या? एक ही गोली से? हाव विजीत, तीनों को एक ही गन से और एक ही बुलेट से मारा गया है, हवा में से गोली चली, एक गोली से तीन लोग मर गए, तीन-तीन लोग मर गए, यह कैसे हो सकता है सर, फिर आप कहेंगे कि एक बार तो वाकई इस सवाल ले मेरी भी खोपड़ी घुमा दे थी लेकिन बाद में दिमाग लगाया और घाव को अच्छी तरह से देखा तो समझ भाया घाव देख के? क्या क्या समझना है? हमें भी तो समझाईए मैं बता दो इने को इसकी घाव को देखो इस आदमी को गोली यहां सीने पर लगी है उन तो साफ दिखाई दे रहा है तैने पूरी बात सुन लेने चाहिए सचे अगर यह दिखाई दे रहा है तो यह भी तो दिखाई दे रहा होगा कि इसे यहां सीने से काफी ऊपर गोली लगी और यह देखो इस आदमी को गोली गर्दन पर लगी तो यह अभीजीर यह तीनों लोग एक ही लाइन में खड़े हुए था आगे पीछे और यह यह पेला वाला आदमी खूनी से करी डेड़ से दो फिट की दूरी पर था अग खूनी ने गोली नीचे से चलाए यह लो फिर से बम फोड़ दिया अरे डॉक साब मेरा ने फ्रेड़ी का तो खयाल करो साब साब बताओ कहना क्या चाहते हो मैं जो कहना चाहता हूँ वो आप लोगों को दिखाता हूँ आए फ्रेड़ी आजा तो तीन आप ने माट को दिखाता हूँ किच रहे थे सर मेरी समझ में यह नहीं आ रहा है कि उन तीनों मरने वालों का आपस में कनेक्शन क्या है फ्रेड़ी एक एक्स पुलिस ओफिसर वीजय है दूसरा बिजनेसमन विक्रम और तीसरा वो आदम जिसके पास से हमें ड्रग्स मिलेते तीनों के तीनों एक साथ उस बिल्लिंग के चट पर थे क्यों? कोई न कोई कनेक्शन तो जरूर होगा ना उस तीनों के बीच में इसलिए तो वहां उस चट पर थे एक साथ सर ड्रग्स का चक्कर हो सकता है शायद वहां कोई ड्रग डील हो रही हो अगर ऐसा है तो फिर वह एक्स पुलिस ओफिसर वहां पर करके रहा था हो सकता है वह एक्स पुलिस ओफिसर उस ड्रग का गैंग मंगर हो क्या फिर यह भी हो सकता है कि वह किसी का पीशा कर रहा हूँ लेकिन हमें पता लगाना चाहिए उस तीसरे आदमी का वो तीसरा आदमी जिसके पास से वो ड्रग्स मिले थे वो कौन है मकर सर उन तीनों को इतनी प्लानिंग करके मारा किसने होगा मारा जिसने भी हो पर वो वहाँ शायद सिर्फ एक कुमार ने आया होगा और बाकी की दोनों बस गेहू में घुन की तरह पिस गए आरजद हो भी सकता है और नहीं भी लेकिन एक बात पक्की है क्यों तीनों के हाथों पर रसी के निशान थे रसी के तीनों की तीनों करने क्या गए थे रसी के साथ बिल्लिंग के छट पर चक्कर क्या है रसी का एक बात और से विक्रम के मैनेजर ने अबने बताया था कि उसने कभी भी विक्रम के मूँ से विजय का नाम नहीं सुना था मतलब विखरम वीजे को जानता नहीं था है ना? जी सरॉ वो सकता है वीजे विखरम को जानता हूो तो पता लगा देखो देखो क्या संबन था विजे और विकरम वे बीच में क्या संबन्ध था डोटर सारुंक्या ने बताया था कि पहले आदमी को खोनी ने दो तिन फिट की दूरी से गोली मारी गए और वो भी नीचे के एंगल्स है पहले आदमी को सीने पे लगी, दूसरे को सीने पे उपर और तीसरे को गले में लगी इसका मतलब खुनी जहां से बाहर लटक रहा था पर सर कोई ऐसे हावा में से गोली कैसे चला सकता है गुर्वी उन तीनों के हाथ में रसी के निशान थे तो शायद उन तीनों ने ये रसी पकड़ी होगी और खुनी उसी रसी के दूसरे सिरे पे नीचे लटका होगा और सर कुनी रसी से लटका के होगा और अगर लटका था तो तीनों रसी खीच क्यों रहते उसकी मदद क्यों कर रहते शाहद उने मालूम नहीं होगा कि नीचे लटका हुआ आजमी खुनी है और उनकी जान लेने वाला है उसने मदद मागने के बाहने से इंतीनों के हाँ बुलाया और नीचे लटक के उनको गोली मार दी लेकिन सर उसने बिल्डिंग से लटकने के लिए वजा क्या बताई होगी बिल्डिंग से बाहर लटकने के क्या वज़े हो सकती है बिल्डिंग से कौन आदी बाहर निकली है वही जो साफ सफाई का काम कर रहा हो बिल्डिंग का काम कर रहा हो या फिर प्रिंटिंग का काम कर रहा है शोभा जी क्या विजाय जी किसी बात को लेकर परिशान थे जी ऐसी तो कोई बात नहीं हाँ मगर अपने पूराने केस को लेकर थोड़ा एक्साइटेट थे एक्साइटेट थे? किस केस को लेकर? जी ये तो मुझे पता नहीं क्योंकि काम की बाते वो मेरे साथ डिसकस नहीं करते थे जी विजाय जी किसी विक्रम नाम के आदमी को जानते थे ये नाम तो मैंने उनके मुँझे कभी नहीं सुना कल घर से निकलने से पहले उन्होंने कुछ कहा था आपको? या फिर बताया हो कि वो कहां जा रहा है? जी बताया तो कुछ नहीं लेकिन हां निकलने से पहले एक फोन आया था फोन मोबाइल पर आया था या लैंड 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 पर ये फोन कितने बज़ आया होगा? यही 12 12 के करीब फिडी चेक करो देखो 12 से 12 12 के बीच किस नंबर से फोन आया था सर बारा और साड़े बारा के बीच सिर्फ एक ही फोन आया था कोई लाइन लाइन नंबर है फोन करो उस लाइन लाइन पर देखो कहा का नमबर है है हलो आप कहा का नमबर रहे? क्या? ओके, ठैंक्स क्या हो ऐसा? जिस नमबर से विजए जी को फोन किया गय था वो विक्रम के ऐफीस का है क्या? विक्रम के ऐफीस का विक्रम के ओफिस से किसने फोन किया होगा और क्यों? हम तो किसी विज़ा नाम की आपनी को जानते भी नहीं है शायद विक्रम ने फोन किया हूँ मेंगर विक्रम सर क्यों फोन करेंगे जब वह किसी मिज़ा नाम की आपनी ृशु क्यों नहीं थे? हलो सर्व मार रोहित है कर विक्रम का Heuteš आपके भाई विक्रब ने कभी आपके सामने विजय नाम के किसी आदमी का जिक्र किया था? नहीं सर, बिल्कुल नहीं. आपका भाई ड्रग्स लेता था? ड्रग्स तो लेता था सर, लेकिन ये बात एक साल पुरानी है. एक साल पुरानी बात? मतलब? अगर विक्रम सच मुछ में बदल गया था उसने ड्रक्स भी छोड़ दी थी तो वो ड्रक्स वाले आदमी के साथ च्छत पर क्या कर गाता है सर्व करते आप कर थे एला वज़ भी ताभ निए कर रहा है अभी थाथ कर रहा है किया कर रहें देखने अन्डर गवर्ण मिल्दी यह कर रहें कौन हैं याप लोग व्लोग सीडी सेरफ और क्राना करा colonial मुद ने एर लेकर मैने क्या क्या है और भी पात अळगा तिगडी स्कुएयर बेल्डिंग आजे दो वेल्डिंग काम एर एक एर था हा जी मैं हें था सेव आए पने विंहोंगी यह ग्या था फून किने खून? हाँ तीन तीन लोहों का खून किन एथ नहीं साफ, मेरा विश्वास कीजी, मैंने कोई खून ने किया देख, जूट मत बलू, साच-साच बता अले साफ, मैं क्यूट बोलूगा, मैं तो दो पार एक बजे खाना खाने गया था और जब लोट के वापस आया, तो गार ने कहा कि अंदर मत जाओ, खून हो गया है, काम मत करो, जाओ बसने के बाद हरा अपरादी ऐसे ही कहता है, सस्त तो ये है कि तूने उन तीनों का खून किया और वहाँ से भाग गया नहीं मैडम, मेरा विश्वास कीजिए, मैंने कोई खूनने किया, फिर एंट्री बुक में बाहर जाने का टाइम क्यों नहीं लिखा, जल्दी जल्दी में लिखल गया था, और वैसे भी खाना खाने के बाद वापस काम पे ही आना था, इसलिए मैंने साइन लें किया अच्छा आप ये बताइए, कल विकरम से मिलने कौन-कौन आये था सर, रोज की तरह कल भी दस बारा मीटिंग्स थी उनकी, कोई खास बात उन मीटिंग्स के बारे में वैसे तो कोई खास बात नहीं थी, लेकिन बहुत दिन अबाद कल दुरूफ सर आये थे ये दुरूफ कौन है? सर, दुरूफ भाई का एक्स बिसनेस पार्टनर एक्स बिसनेस पार्टनर? हाँ सर, दरवसल एक साल पहले भाई से उसने पार्टनर्शिफ दोर दी थी क्यों? सर, दुरूफ पाई-बाई के लिए मौताज हो गया था और उसे लगता था कि इसकी वज़ विक्रम है जिसने सारा पैसा अपने नाम कर लिया सर, उस वक्त दुरूफ सर ने विक्रम सर को जांचा मारने की धंकी भी दी थी कहां में लिगा ये दुरूफ? सर, गर के अंदर कोई गर नहीं मिली सार, मेरा वेस्वास केजिए मैने कुछ भी नहीं किया तो अब तुमने कुछ नहीं किया तब फिर खुन ने तुमारा ही भटा और तुमारी रसी कैसे इस्तim Strike सर, ये सब मुझे नहीं मलूँ लेकिन खुन मैने नहीं किया सा के एक बाप बताओ और इसी की रसी और इसी का फट्टा इस्तमाल किया और इसके आने से पहले खून करके वहाँ से निकल गया अच्छा तुमने वहाँ कुछ ऐसा देखा या सुना तो तुम्हें अजीब सा लगा मेडम सेवेंथ फ्लोर की खड़की के बाहर में वेल्डिंग कर रहा था यह मेरी कुछ भी समझ में नहीं है अच्छा यह सब हुआ कि इतने बाचे? सर यहीं करीब 11.30 बाचे 11.30 बाचे? एसे यह बताओ के कल 11.30 के बीच तुम विक्रम की ओफिस में कह थी? हाँ गया था क्यो? कुछ काम था वोई तो पूछ रहा हूं, क्या काम था? आप लोगों किससे क्या लेना दिना है? लेना दिना है मिस्टर, इसलिए तो पूछ रहा हूं, क्या काम था? आप लोग तो दादागिरी कर रहे हैं मेरे साथ? ये दादागिरी नहीं, मिस्टर दुरूर, शराफस से पूछ रहें, बता दीजिए. कुछ परसनल काम था. देखिये, ये घुमा फिरा के बाते करना बंद कीजिए. और शराफस से वो बताई है, जो हम पूछ रहें. क्योंकि अगर हम दादागिरी पे उतार आये ना, तो दोते की तरह बोलना चुरू कर देंगे आप. मैं, मैं विक्रम ते कुछ काम की बाते करने किया थे. बात करने गए थे, या जान से मारने की धंकी देने गए थे. धंकी? मैं भला उसको धंकी क्यू दूँगा? तो फिर तुम दोनों के बीच में जगडा किस बाते होगा? सर्वो, जगडा नहीं था, एक मामूली सा आर्ग्यूमेंट था. अच्छा? मामूली सा आर्ग्यूमेंट था, हा? ये तो काफी महान इंसान मालूम होते हैं. आपके लिए चीखना, चिलाना, चीजों को तोड़ देना, ये सब एक छोटी सी आर्ग्यूमेंट. मैं सच क्या रहा हूँ, मेरा यकीन कीजिए, हमारी बहस ज़रूर हुई थी, लेकिन उसके बाद सुला भी हो गई थी. सुला नहीं हुई थी, बलकि उस मामूली कहा सुनी के बाद, तुमने उसका खून कर दिया. देखिये मेडम, मैं मानता हूँ कि मेरा विक्रम के साथ आर्ग्यूमेंट हुआ था, और मैंने गुस्चे में वाद भी दोड़ा था, लेकिन, लेकिन इसका अमर लभी ये तो नहीं कि मैं उसका खून कर दूँगा. तर किसने क्या खूड़े? मुझे नहीं मालूम. सर, विक्रम मेरा दोस्ट था, मैं भला उसका खून क्यूं करूँगा? दोस्ट, मगर विक्रम के साथ तुम्हारी पार्टनर्शिप टूटे हुए, एक गड़ साल हो गए न? और तुमने कसम भी खाई थी कि तुम उससे बरबाद कर दोगे. वा, क्या दोस्ती है? लेकिन वो तो काफी पुरानी बात है, और कभी गुस्से में कह दिया होगा. तो फिर तुम्हारी विक्रम के साथ कहा सुनी किस बात में होगी थी? सर, मैं विक्रम के ओफिस अपना कंपंसेशन लेने किया था, जो कि मुझे हर कीमत पर चाहिए था. मगर... मगर क्या है? मगर सर, विक्रम ने कंपंसेशन देने के लिए साफ अनकार कर दिया. उल्टा वो तो मुझे अपने ओफिस से बाहर निकालने की बात करने लगा. फिर क्या हो? फिर सर, मैंने विक्रम को उसके किय हुए सारे फ्रॉड याद दिलाएं. वो तुरंट मेरे सारे नुकसान की भरभाई करने को तयार हो गया. भरभाई करने को तयार हो गया? हाँ, सर. उसने चेक भी काट के दिये मुझे. चेक दिखाओ? हाँ, सर. सर, इससे पहले मैंने कई बार विक्रम को उसके फ्रॉड की याद दिलाई. लेकिन हमेशा वो पैसे देने में आना गानी करता रहा फिर इस बार कैसे उसमें चेक काट कर देती है सर मैं खुद भी बड़ा हैरान हूँ कि यह सब कैसे हो गया कहीं विक्रम बदल तो नहीं गया यह देखे सर विक्रम के साइंग भी है यह दो सकता है कि यह चेक तुमने विक्रम से जबर्दस्ती लिया सर अगर जबर्दस्ती करनी होती तो काफी पहले कर चुका होता अच्छा कर दो पहर एक से दो बज़े की बीच में तुम कहा थे मैं एक बिजनेस मीटिंग में था आप चाहें तो पूछ सकते हैं वो तो हम पूछ ही लेंगे लेकन आप यह बताएए कि आपने विक्रम के आजपास ऐसा कुछ देखा या सुना जो अजीब से लगा हो हाँ सर मैं जब विक्रम के ओफिस से बाहर निकल ला था तो मैंने विक्रम को किसी से फोन पे बात करते हुए सुना था क्या बात करा था सर वो बड़ी टपोरी लेंग्वेज में बात करा था लेकिन वो बात किस से कर रहे थे किस से भीकू भीकू नाम के किसी आदमी से बात कर रहा था भीकू सर मैंने दुरूफ का बयान क्रॉस चेक किया वो सच कह रहा है एक और दो बचे के बीच में वो अपने ओफिस में एक बिजनस मीटिंग ही अटेंड कर रहा था मतलब विकरम का जब खून हुआ तब द्रूव अपने ओफिस में बिजनस मीटिंग अटेंड कर रहा था तो फिर विकरम का खून किया किसने जबकि ध्रूव के अलावा विक्रम का कोई दुश्मन था ही नहीं सर अर्या क्या पता जला भीकू के बारे में सर ये भीकू कुछ साल पहले तक अपने एरिया का मंझा हुआ गुड़ना था छोटे मुटे क्राइट्स करता था लेकिन पिछले कुछ साल से वो ड्रग्स अप्लाय करने लगा था और सिर्फ अमीर लोगों को अपने ड्रग्स बीचता था अच्छा एक और ड्रग भी ले रहा है सर जब मैंने भीकू की सारी डीटेश निकाली तो मुझे एक जटका लगा कैसा जटका? सर भीकू के फिंगर प्रिंट्स उस तीसरी लाश से मैच करते हैं वो लाश जिसके पॉकिट में हमें ड्रग्स मिलें भीकू के फिंगर प्रिंट्स उस तीसरी लाश के साथ मैच करते हैं तो इसका मतलब है वो लाश भीकू की है भीकू की तो फिर ये भीकू कर क्या रहा था वीजय और विक्रम के साथ उस बिल्डिंग के छट पर यह नहीं हो सकता मेरे पदी की मौत नहीं हो सकती वो नहीं मर सकते यह कर रहें देखिये, संभालिया अपने आपको हिमत रखिये यह रीजी, पानी पीजी किस देवारा मेरे पती को खुनी-खुनी, मैं उसे नहीं जोड़ोगी देखिये, हम भी ढूंडे की कोशिश करें कि खुनी-खुने आपने कभी विक्रम का नाम सुना? जे नहीं, मैं विक्रम को नहीं जानती देखिये, फ्लीज, ध्यान से सोचिए आपके पती भीक्रम ने कभी भी विक्रम के बारे में जिकर किया था? जे, नहीं आप कम से कम ये तो जानती होंगी कि भीक्रम ड्रक्स का धंदा करता था जे, ड्रक्स का धंदा करते थे पिछले साथ, आट मेने से वो एक्टम सुधर गये थे सुधर गये? अब ये अचानक कैसे सुधर गया भीक्रम? जे, वो ड्रक्स टीलर के जिन्दी से बहुत तंग आ गये थे तंग आ गया था या कोई और बात थी? जे, वो तो मैं नहीं जानती की, कोई और बात थी है नहीं बगर उन्होंने मुझसे कह था कि अब हमें ये सब करने के कोई जरूत नहीं से क्यों? ऐसा क्या मिल गया था भीकू को, जो वो गलत धंदे छोड़ने को तियार थे? उन्हें हर हाफ़ते एक अच्छे कासी रकम मिल जाती थी जसमने हम लोग आराम के जिंदगे जी लेते थे अच्छे कासी रकम वो भी हर अफ़ते? कहां से आते थे ये पैसे? जी, वो मुझे नहीं मालूम पर वो हर हफ़ते एक पैसों का पैकेट लेकर आते थे पैसों का पैकेट यह पैकेट होंगे आपके पास जी जड़ा दिखाएंगे कैसे हैं यह पैकेट जी फीखू जैसे आदमी को अचाना कितने सारे पैसे मिलना कहीं ऐसा तो नहीं कि उसने ड्रग्स का दंदा छोड़ के कोई और गलत काम शुरू कर दिया हो हो सकता है विवेक चोर-चोरी से जाए फिर आप फेरी से नहीं अरे यह तो विक्रम की कंपणी का इनवलप है मतला भीकू को पैसे विक्रम देता था मगर क्यों यह इनवलप कब लाया था वो चीप परसो लाये थे परसो यह काम करते हैं इन नोटों की गड्डियों पर उंग्लियों के निशान हो रहे उनसे पता चल जाएगा कि यह पैसे विक्रम ने दिये थे या किसी और ने यह क्या नोटों के बंडलों के ऊपर रगु के उंग्लियों के निशान है? हाँ सर मगर रगु की तो एक साल पहले प्लेन क्रेश में मौत हो गी थी तो फिर उसकी उंग्लियों के निशान कहा से आए? वही तो फ्रेडी वही तो रगु के उंग्लियों के निशान आए कैसे और कहा से? इसका एक ही मतलब हो संता है कि उस प्लेन क्रेश में रगु की मौत हुई नहीं रगु बच गया रगु और ना एक दिन पहले लाए हुए नोटों के बंडलों पर उसके उंग्लियों के निशान आएंगे कहा से? रगु बच गया उस प्लेन क्रेश में रगु बच गया लेकिन उस प्लेन क्रेश में विक्रम भी तो था विक्रम भी तो था न? वो भी तो बच गया था? हाँ सर उस प्लेन क्रेश में दो ही लोग बचे था एक और अरद और दूसरा ये विक्रम इसे वही तो कैसे? मेरा तो दिमाग गुंगिया सर उस प्लेन क्रेश में सिर्फ एक आदमी बचाता रगु अगर जिन्दा था, तो विक्रम की मौत हो जानी चाहिए थी नगर सिर्व विक्रम की लाज तुम्हें उस बिल्लिंग की छट से मिली थी सब समझ में आ रहा है, सब समझ में आ रहा है वेके काम करो, रगू की उंगलियों के निशान, विक्रम की लाश की उंगलियों के निशान के साथ मैच करके देखो, सब साफ हो जाएगा. येस सर, देखो. सर, पॉफिट मैच, रगू की उंगलियों के निशान, विक्रम की लाश की उंगलियों के निशान के साथ मैच करते हैं सर, इक्जाटली, जिसे, जिसे हम विक्रम की लाश समझ रहे थे, वो विक्रम की लाश नहीं, बल्कि रगू की लाश थी, रगू की लाश वगर सर ऐसा कैसे हो सकते है रगू ने अपना चेहरा ऐसे कैसे बदल दिया विक्रम कैसे बन गया ऐसा ही हुआ विवेक ऐसा ही हुआ बस उस हॉस्पिटल में जाकर पूछताज करो जहां पर इस प्लेन क्रैश के पैसेंजर्स को अड्मिट किया गया था वहीं पर विक्रम और रगू के चेहरे का परदा हट जाएगा और वहीं पर दूद का दूद हो जाएगा और पानी का पानी लोटे साब पिछले साल जो प्लेन क्रैश हुआ था वो प्लेन बहुत बुरी तरीके से क्रेश हुआ था, हमने बहुत कोशिश की सर, लेकिन सिर्फ दो लोगों को बचा पाए और उनमें इसे एक का नाम था विक्रम, क्या आप हमें बता सकते हैं कि जब उस आदमी को यहां लाया गया, तो वो किस हालत में था? जब उसे यहां लाया गया था, उसकी हालत बहुत खराब थी, उसका शरीर बिल्कुल जल गया था, चेहरा तो बिल्कुल पहचान में नहीं आ रहा था तो फिर आपने उनकी प्लास्टिक सर्जुरी की? जी हां उस क्रेश के वक्त, यहां पर सौ से जादा लोगों को लाया गया था, और सब की हालत बहुत खराब थी, और हमारे पास टाइम कम था, इसलिए हमने पेशन्ट की पहचान उनके सीट नेमबर से की, उसी से पता चला कि वो विक्रम है, और उसकी तस्वीर की मदद से उसका च और शुकिए है, तक्की डॉक्टर, कीवली, सर एक बास समझ नहीं आई, रगु को विक्रम का चहरा तो मिल गया लेकिन उसके घरवालों ने उसके हावबा उसके आदों से कभी पहचारा नहीं कि विक्रम ने कोई और है, वो सकता है रगु विक्रम का अच्छी तरसे जानत सर, रगु और विक्रम एक दूसरे को जानते थे, क्या, ये सर, रगु एक गैंग्स्टर था और विक्रम के बिजनेस के लिए छोटे-मोटे गैर कानूनी काम करता था, और सर, रगु की फ्लाइट की टिकेट भी विक्रम की कंपनी ने बुग की थे, चा, देखा किस मतनी कै एक गैंग्स्टर को बिजनेस्नन बना दिया, और मौकी का फाइदा उठाते हुए, रगु चुचाब विक्रम की सिंदकी चीने लगा, रगु और विक्रम की सिंदकी चीने लगा, रगु और भिकु भाइवाई थे, शाएद इसलिए रगु ने विकु को चत पे बुलाया सर, मैंने विजय के कुलीक से पता किया, कि एक जमाने में रगु विजय का इंफॉर्मर हुआ करता था, रगु विजय का इंफॉर्मर हुआ करता था, बस, तो रगु ने विजय को पुला लिया होगा, कुछ इंफॉर्मिशन देने के लिए, सर और एक बाद, वो क्या, ऐसा कौन हो सकता है जो यह सब कर रहा है? सर, रगू को परशूरात किसी ने अपने घर में जाते हुए देखा है लेकिन सर, रगू अपने घर क्यों जाये? वो अगर महाँ जाता है तो उसका परदा फाश नहीं हो जाएगा लोगों को यह नहीं पता चल जाएगा कि वो विक्रम नहीं रगु है रजट जरूर इस रगु के घर में कोई ऐसी चीज चुपी हुई है जिसे मिलते ही रगु का परदा पाश हो सकता है लेकिन क्या हो सकती है वो चीज ठूंडो उस चीज को अच्छी तरह से तलाशी लो रगु के घर की तलाशी लो ठर सकत है झाथ झाथ सार, इतने बड़े पैकेज में क्या हो सकता है? खोल के देखते हैं पेंटिंग्स? काफे महंगी पेंटिंग्स है इतनी महंगी पेंटिंग्स है, रगु के पास कहा से आई? रगु तो अभी विक्रम बनके गूम रहा ना? और सर, अब उसके पास इतने पैसे हैं कि वो ये पेंटिंग्स आसानी से खरीच सकता है अब मगर रगु ने ये पेंटिंग्स यहां पर चुपाया क्यों? अगर ऐसा होता तो अपने घर पर सजा के रखता है इन सर फिर पता कैसे चलेगा के ये पेंटिंग्स इस रगु तक कैसे पोची? एक आदमी है जिसे मैं जानता हूँ वो बता सकता है इन पेंटिंग्स के बारे में ये देखो रखो एक बहुत ही महान इटालियन पेंटर जिसने एक पेंटिंग्स बनाई प्रेवाँ सर तुझे बता नहीं ता आपकी पेंटिंग्स में तनी दिल चस्पी है अहाँ जब कभी टाइम मिल जाता है पैसे इसा होता बहुत काम है मेरे भी होबिस है दया के पेंटिंग में इंट्रेस्ट लेने का श्रेक थोड़ा बहुत मुझे भी जाता है नबस्ते ये संजीव जी है वर्लट आर्ट एक्सपर्ट संजीव जी यही है वो पेंटिंग जिसके बारे में मैंने आप से बात की आजे तो बड़ी कीमती पेंटिंग्स है इसको रशिया के पेंटर मेरो सामाने बनाई थी इनकी कीमत तो करोडों में है इन पेंटिंग्स को लेंडन के साउथ बे आउक्शन में बेचा गया था और मैं वहाँ था तो बता सकते हैं कि यह पेंटिंग किसके नाम पे खरीदी गही थी? इनको खरीदे वाला और कोई नहीं, इंडिया के मशूर आट कलेक्टर यश्वन जी थे सर, ये यश्वन जी विक्रम के मामा है यश्वन विक्रम के मामा है? और सर्जीव जी आपने ये क्यों कहा कि यश्वन्त आर्ट कलेक्टर थे क्योंकि थे अब नहीं है आज से तेन साल पहले आर्म रॉबरी में उनको मार दिया गया था और उनका सारा कलेक्शन लूट के ले गये थे अगर उनका सारा आर्ट कलेक्शन लूट लिया गया तो फिर ये पेंटिंग्स रगू को कहां से मिली सर विक्रम के जाजा यश्वंद के खर से जो पेंटिंग चोरी हुई थी और उनका मड़र वाद उस केस की फाइल अरे ये क्या क्या हो सर इस केस के इंचार्ज विजय जी थे सर विजय जी की बीवी शायद इसी केस के बारे में बात कर रहे थी जिसको लेकर विजय जी एक्साइटेड थे इसमें लिखा आए घर के अंदर कोई फोर्स टेंट्री नहीं थी इसका मतलब ये काम किसी अंदर वाले आदमी का है जिसे घर के बारे में पूरी जानकारी थी इस पर येश्वन जी को पूरा हरोसा था अच्छी तरीके से पहचानते थे उसे मगर से वो आदमी कौन था जिस पे विड़े जी को शक था मज़ेदार बात ही है कि उसका नाम विक्रम है विक्रम पे शकता है? हाँ, विक्रम पे शकता है लगर सबूत मा मिलने की वज़े से ये केस पेंडिंग पड़ा हुआता है सर एक बात समझ में नहीं आ रही है कि ये रगू और विक्रम इसने विज़े जी को क्यों बुलवाया और वो ये पेंडिंग केस क्यों खुलवाना चाहता था जबकि वो अच्छी तरह से जानता था कि अगर ये पेंडिंग केस खुल गया तो वो फस जाएगा क्योंकि दुनिया की नजरों में वो विक्रम है इसका मतलब रगू को पता चल गया था कि असली खूनी कौन है यश्वन जी का खून किस ने किया और किस ने वो पेंटिंग चुराई वो चाहता था कि असली खूनी पकड़ा जाए जिसकी वज़े से विक्रम का नाम इस केश से साफ हो जाए रगू बाकी की जिंदगी आराम से गुजार सके विक्रम बनके जर अब यश्वन जी का खून किस ने किया और वो पेंटिंग किस ने चुराई कोई ऐसा आदमी जिसे मालूम था कि विक्रम विक्रम नहीं लगू है ओ डार्लिंग अभी तक तुमने मुझे पहचाना ही ने यूनो वाट साप का काटा बच सकता है विच्छू का काटा बच सकता है लेकिन मेरा तुम्हें घबराने की कोई जौरत नहीं और फिर तुम तो जान हो हमारी सारे रास्ते साफ हो चुके और अब जल्दी तुम हमारी दुलहन बनोगी और इस सारी जाएदा सार आप हयां आ वो शादी का तोफा देना था तोफा कैसा तोफा सार कुझी देख लो सार यह तो यह तो वही पेंटिंग है जो मेरे मामा येशुवंत के घर से चोरी हुई थी हाँ रगु के घर से मिली उसे ने चुराई थी थांकियो सार आप सार मेरे भाई के कातिल का पदा चला? हाँ, पदा चल भी गया है और नहीं भी मतलब? मतलब ये के हम जानते हैं खुनी कौन है पर हम चाहते हैं के वो खुद ही सब कुछ उगल दे कौन है सर? किसने मारा मेरे भाई को? शायद तुम मेरे भाई का खुन क्यों करूँ ऐसा भाई को ने रखु को तो मारी सकते हो ना? अबने अंकल यश्वन को मार सकते हो अब जब तुम महपादा चली गया है तो कोई बात नहीं पागलबन छोड़ो रन नीचे करो मैं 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 खुद को मैं मैं मार लूगा ठीक है तुझे मरने का इतना ही शौक है तो मार ले अपने आपको बोली वैसे भी तुझे फासी तो चड़ना ही है चार-चार खुन किया तुम्हे मार गोलिया आहा सर मैं नहीं मारा है अपने मामा यश्वं थे और रूंतिरो का भी क्यों क्यों अपने मामा को नहीं माना चाता था सर लेकिन। लेकिन उन्हें वह थुम्हेइग डेगलिया और कहीं वो पुलिस को ना बता दे, इसलिए तुमने उन्हें अपने रास्ते से ही अठा दिये और फ़स गया विक्रम तो फिर रगु और विक्रम उसे क्यों मारा तुमें? सर, मुझे पता चल गया था कि प्लेइन क्रेश में मेरे भाई की मौत हो गई है और उसकी जगह वो रगु वो रगु बहरुपिया बन गया गया इसलिए मैंने उसका भी मार डाला सर और उस रगु उर्फ विक्रम को ये पता चल गया था कि वो पेंटिंग्स तुमने चुराई था हाँ और उस दिन उसने वही बताने के लिए इस्पेक्टर विजय को छट पर भी बुलाया था और इससे पहले कि इस्पेक्टर विजय को सच्चाई का पता चल जाता तुमने उन तीनों का खून कर दिया हाँ से बहुत खूब बहुत फूल प्रूफ प्लानिंग बनाई थी तुम्हारे सारे पत्ते एक जटके में विखड़ गया है तुमने वो कावत तो सुनी होगी जोब होगे वही पाओगे इस रस्टी के साहरे तुमने उन तीनों का खून कर दिया वही रस्टी तुम्हारे पासे का पनाव नहीं